नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 22 फरवरी 2024 दिन गुरुवार, माघ मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, त्रयोदशी तिथि रहेगी दोपहर एक बजकर इक्कीस मिनट तक, फिर चतुर्दशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। पुष्य नक्षत्र रहेगा शाम को चार बजकर तिरालीस मिनट तक, फिर आश्लेषा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा कर्क राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य कुंभ राशि में विराजमान है। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से दोपहर बारह बजकर अट्ठावन मिनट तक। जो भी महत्वपूर्ण कार्य है अभिजीत मुहूर्त में करेंगे तो कार्यों के सफल होने की संभावना ज़्यादा रहेगी। राहु काल का समय होगा दोपहर दो बजे से दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता, इसलिए राहु काल में कोई भी जरूरी काम ना करें। दिशा शूल है दक्षिण दिशा, तो दक्षिण दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों को भाग्य का सपोर्ट मिलेगा, प्रॉपर्टी से संबंधित लाभ होगा, आपका मान यश और बढ़ेगा, कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी, सेहत ठीक रहेगी। जो लोग बिजनेस करते हैं व्यापार में स्थिति अच्छी होगी। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग केसरिया। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। वृष राशि। वृष राशि वालों की नेतृत्व क्षमता और बढ़ेगी। धन लाभ का योग है। यात्रा के योग भी आपके लिए बन रहे हैं। रुका हुआ पैसा प्राप्त होगा। जल्दबाजी में कोई काम करने से बचें। व्यापार में लाभ का योग बन रहा है। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। मिथुन राशि। धन लाभ के रास्ते बनेंगे। मित्रों से मदद मिलेगी। जीवन साथी से सहयोग प्राप्त होगा। कोर्ट केस में सफलता प्राप्त होगी। सेहत को लेकर सावधान रहना होगा। व्यापार से जुड़े फैसले सावधानी से करें। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, किसी गरीब को गुड़ का दान करें।
कर्क राशि, अपने खर्चों को कंट्रोल करें, लोगों से उलझने से बचें। कहीं से शुभ समाचार मिलेगा। मित्रों की मदद से काम बनेंगे। क्रोध से बचना होगा। जो लोग व्यापार करते हैं, व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को दूध का दान करें। सिंह राशि, योजना बनाकर काम करना होगा। आपके खर्चे बढ़ेंगे। सेहत के मामले में ध्यान दें। संतान को लेकर चिंता रहेगी। हर काम सावधानी से करें। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में ज़्यादा निवेश ना करें। ज़रूरी टिप, अहंकार से बचें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। कन्या राशि, घर परिवार पर ध्यान देना होगा। प्रॉपर्टी से जुड़े काम बनेंगे। मन की परेशानियां दूर होंगी। रिश्ते मजबूत होंगे। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। व्यापार में तेजी आएगी। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग बादामी। उपाय, भगवान विष्णु की आरती करें। अब वक्त है आपके सवाल का। हमें सवाल मिला है कमलेश वर्मा का। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 10 मार्च 1996, सुबह आठ बज के तीस मिनट, जन्म स्थान मुंबई महाराष्ट्र का है। इनका सवाल ये है कि इनका अपना खाने पीने का बिजनेस है, व्यापार ठीक चल रहा है, लेकिन कर्ज भी बहुत है, कर्ज से कब राहत मिलेगी? कमलेश जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। आपकी मीन लग्न की कुंडली है और तुला राशि है। आपका जन्म विशाखा नक्षत्र के प्रथम चरण में हुआ है। इस समय आपकी शनि की महादशा चल रही है जो अक्टूबर 2008 से शुरू हुई है और ये अक्टूबर 2027 तक चलेगी। और शनि की महादशा में राहु की अंतर्दशा मई 2022 से मार्च 2025 तक रहेगी। आपने कहा कर्ज बहुत ज़्यादा है, कर्ज की वजह से परेशान है। धैर्य रखिए। पहला काम तो ये करना है कि अब आगे से लोन लेकर के, कर्ज लेकर के पैसा अपने बिजनेस में नहीं लगाना है और जितना पैसा आपके पास है उसी का इस्तेमाल करके व्यापार करना है। दूसरा, कर्ज से छुटकारा मिले इसके लिए नियमित रूप से आप हनुमान जी का पूजन करें। प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें।
मंगलवार के दिन सुंदरकांड का पाठ करें और पीले रंग की मिठाई का भोग हनुमान, लाल रंग की माफ़ करिएगा, लाल रंग की मिठाई का भोग हनुमान जी को लगाकर गरीबों को प्रसाद बांटें, कम से कम 11 गरीबों को मंगलवार के दिन। और शनिवार के दिन कम से कम 8 गरीबों को भोजन दान करें। ये उपाय करना शुरू करिए, धीरे धीरे आपका कर्ज समाप्त होने लगेगा और आगे आने वाले 2 साल के अंदर कर्ज से मुक्ति मिल जाएगी। तो यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए, वहाँ से हम उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। तुला राशि। तुला राशि वालों का पराक्रम और बढ़ेगा। मित्रों से मदद मिलेगी। लोगों से विवाद हो सकता है, सावधान रहें। छात्रों को परीक्षा में सफलता प्राप्त होगी। सेहत के मामले में सावधान रहना होगा। व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, विनम्रता से बातचीत करें। शुभ रंग सिल्वर कलर। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। वृश्चिक राशि। वाणी का प्रयोग सोच समझ कर करें। मित्रों की सहायता से काम बनेगा। रिश्तेदारों से संबंध सुधरेंगे। पैसों से जुड़ा फैसला बहुत ध्यान से करें। अपनी सेहत का ख्याल रखें। जो लोग व्यापार करते हैं, व्यापार से जुड़े आपके काम बनेंगे। जरूरी टिप, कम बोलें। शुभ रंग मरून। उपाय, किसी गरीब को चावल का दान करें। धनु राशि। भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। कहीं दूर से अच्छी खबर प्राप्त होगी। ऑफिस में सहयोगियों से मदद मिलेगी। संतान की सेहत को लेकर चिंता रहेगी। यात्रा से लाभ का योग है। व्यापार में हर काम सावधानी से करें। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग पीला। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। मकर राशि। अचानक कोई अच्छी खबर मिलेगी। खर्चों में बढ़ोतरी होगी। मन में टेंशन ना पालें। पुरानी योजनाओं पर फिर से काम शुरू होगा। अपनी सोच को पॉजिटिव रखकर फैसला करना होगा। जो लोग व्यापार करते हैं, व्यापार में लाभ के लिए प्रयास तेज करना होगा। जरूरी टिप, नेगेटिविटी से बचें। शुभ रंग हल्का नीला। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें।
कुंभ राशि, धन की स्थिति में सुधार होगा। कार्यक्षेत्र में ध्यान देना होगा। भाग्य का साथ मिलेगा। नई नौकरी का ऑफर प्राप्त होगा। परिवार के सहयोग से काम बनेंगे। व्यापार में हानि हो सकती है। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। मीन राशि, पूरे उत्साह से काम करने का दिन है। धन लाभ का योग है। करियर में उन्नति के अवसर मिलेंगे। मित्रों की सलाह से फैसले करें तो लाभ होगा। अपने आत्मविश्वास को और बढ़ाना होगा। व्यापार में निवेश से फायदा होगा। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग पीला। उपाय, भगवान विष्णु की आरती करें। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। जिन लोगों का आज जन्मदिन है उन्हें जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। आपका आने वाला साल बहुत शुभ हो। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।